खबरधार से जहां भोच शाला में 14 दिन का सर्वे पूरा हो गया है खुदाई मैपिंग मेजरमेंट स्कैनिंग का काम हुआ है हिंदू फ्रन्ट फॉर जस्टिस का दावा है कि खुदाई में पिलर बेस और सीधियां मिली है पिछले हिस्से में पिलर बेस और सीधियां मिली है और खुदाई के धौरान कुछ ऐसी चीजे भी मिल रही है उन चीजों की भी रिपोर्ट तयार की जाएगी भोच शाला में लगतार 14 दिन ASI सर्वे पूरा हो गया है 14 दिन का 29 अपरिल के पहले पहले ही रिपोर्ट देनी है खुदाई मैपिंग मेजर्मेंट स्कैनिंग का काम पूरा हुआ और हिंदो फ्रंट फॉर जस्टिस का ये दावा है कि खुदाई में पिलर बेस और सीधियां मिली है वैसे ही चल रही है क्लीनिंग और ब्रिशिंग वैसे ही चल रही है और ट्रेंचेज में जो पीछे माता के गर्ब ग्रह के पास एक जो ट्रेंच कुली है उसमें एक फिलर बेस टाइप की थी दिखाई पड़ी अब इसाइब का क्या नाम नाम निगा नॉमन फेचर करेगी उसका पीरियड क्या है वो तो कार्बन नेटिंग से भी पता चलेगा नवीन संबादा साज उर गए है नवीन दावा ये किया जा रहा है कि खुदाई के दौरान पिलर बेस और सीड़ियां मिली है से क्या आप कहा जाए हलाकि जो ये चीज़ें मिल रही हैं उनको लेकर भी जाच होगी क्या आगे जी हाँ बिलकुल बताना चाहूँगा कि खुद्षाला का सर्वे जो है वो लगाता जारी है बोशाला के पिछले वाले हिस्ते में तीन जगहों के खुदाई की जा रही है और उनी में से तीन इस्तानों से एक इस्तान पर जो है जो है क्या वो बेस जो है पिलर बेस जो है वो मिला है और उसके पास ही जो है सीडिया भी अंदर मिली है तो इससे ये अनुमान लगाया जा रहा है कि हो सकता है कि बोशाला का एक तलोर अंदर बना हो या फिर वो सीडिया कहीं जाके हो रूशर रस्ते पे जाके मिलती हो जिस प्रकार के अनुमान लगाया जा रहा है बोच शाला के पिछले वाला हिस्तर में एक भावडी भी है तो ऐसा अनुवान में लगाया जा रहा है कि कहीं ये सीड़िया जो है बावडी तक जाती हो तो इस प्रकार से ये पूरा सर्वे जो है वो चल रहा है वो रहा है दो नए खुला से इस पूरे मामले में हुए हैं बहुत शुक्रिया नवीन जानकारी साजा करने के लिए भोच शाला में 14 दिन का सर्वे पूरा हो गया है और खुदाई के दोरां जो चीजें मिली उसका भी जिक्रम कर रही हैं सीड़ियां मिली हैं और पिलर बेस मिला है बुलिटेन में फिलाल इतना ही आगे भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा